हे गाइस, तो आज की इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Samsung के one E six point O with Android 14 update list के रोड मैप के बारे में। यहाँ पे Samsung के कौन-कौन से स्मार्टफोन को कौन से मंथ में जो है वो वन ई सिक्स पॉइंट ओ की स्टेबल अपडेट देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे अपडेट शेड्यूल जो है वो आ चुकी है। तो अगर आपके पास Samsung का स्मार्टफोन है और आप लोग वन ई सिक्स पॉइंट ओ का वेट कर रहे हो तो वीडियो आपके लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं यहाँ पे कि कौन-कौन से स्मार्टफोन के अंदर already one E six point O with Android 14 की स्टेबल अपडेट जो है वो मिल चुकी है। तो सबसे पहले स्मार्टफोन निकल के आता है एस ट्वेंटी सीरीज, यानी कि S twenty three, S twenty three plus and S twenty three ultra. उसके साथ साथ S twenty two series, S twenty two, S twenty two plus and S twenty two ultra, Samsung Galaxy A fifty four. तो इन सभी स्मार्टफोन के अंदर जो है ना वो already one E six point O with Android 14 की अपडेट जो है वो मिल चुकी है। अब हम बात कर लेते हैं कि नवंबर 2023 में कौन-कौन से स्मार्टफोन के अंदर जो है वो अपडेट मिलने वाली। तो Samsung Galaxy Z Fold 5, दोस्तों यहाँ पे Z Fold 5 के लिए ग्लोबली अपडेट रिलीज किया गया है और इंडिया में भी आप लोगों को नवंबर मंथ में ही देखने के लिए मिल जाएगी। Z Flip 5 इसके लिए भी ग्लोबली अपडेट रिलीज कर दिया गया है जो कि नवंबर मंथ में ही इंडिया में अपडेट आने वाला है। Samsung Galaxy A fifty four, A thirty four, A thirty four के लिए बीटा अपडेट अभी ग्लोबली रिलीज किया गया और बताया जा रहा है कि दिसंबर के फर्स्ट वीक तक इंडिया में अपडेट जो है वो आने वाली है। Samsung Galaxy Tab S six lite, तो इन स्मार्टफोन्स को जो है वो नवंबर 2023 में one E six point O with Android 14 की मेजर अपडेट जो है वो मिलने वाली है according to update road map. अब हम जानते हैं दिसंबर मंथ में कौन-कौन से स्मार्टफोन को अंदर जो है वो अपडेट देखने के लिए मिलेगी। तो सबसे पहले स्मार्टफोन निकल के आता है Samsung Galaxy S twenty one F E, Samsung Galaxy Z Fold four, उसके बाद Z Flip three, Z Fold three, Samsung Galaxy A fifty three, A thirty three, A fifty two, A fifty two S, A seventy two, ठीक है, A fourteen five G, M thirty three, M fifty three, उसके बाद हो गया X cover six pro, Samsung Galaxy Tab S nine जो कि ऑलमोस्ट नवंबर में ही यहाँ पे अपडेट देखने के लिए मिल चुकी है। Samsung Galaxy Tab S eight series, S eight series के लिए भी अपडेट रिलीज हो चुका है, लेकिन ग्लोबली अभी अपडेट रिलीज किया गया, बट इंडिया में बहुत ही जल्द अपडेट जो है वो देखने के लिए मिल जाएगी। तो इन सभी स्मार्टफोन के अंदर जो है ना वो दिसंबर 2023 में major OS and major UI की अपडेट जो है वो मिल जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं कि जनवरी 2024 में कौन-कौन से स्मार्टफोन के अंदर जो है वो अपडेट मिलने वाली। तो सबसे पहला स्मार्टफोन निकल के आता है Samsung Galaxy A twenty three five G, ठीक है। उसके बाद हमारा आगे यहाँ पे Samsung Tab S seven F E, इसको भी जनवरी में अपडेट देखने के लिए मिलेगा। और टैब एक्टिव 4 प्रो, तो इन सभी स्मार्टफोन को जो है वो जनवरी 2024 में major OS and major UI की अपडेट मिलने वाली। दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा यहाँ पे अपडेट शेड्यूल में जो भी मंथ मेंशन किया गया ना उससे पहले ही अपडेट देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि Samsung क्या कर रहा है कि अपडेट शेड्यूल से पहले ही यहाँ पे अपडेट रिलीज कर रहा है। बाकी दोस्तों हम बात करें कि फरवरी 2024 में कौन-कौन से स्मार्टफोन के अंदर जो है वो अपडेट देखने के लिए मिलेगी, तो Samsung Galaxy Tab A7 Lite, ठीक है, टैब A8, उसके बाद Samsung Galaxy M13, M23, A04s, A13, तो इन सभी स्मार्टफोन के अंदर जो है वो फरवरी 2024 में one E six point O with Android 14 की स्टेबल अपडेट जो है वो मिलने वाली है सभी इंटरेस्टिंग फीचर्स के साथ। अब देखते हैं यहाँ पे Samsung वाले क्या करते हैं। वैसे, अ, कुछ और इन्फॉर्मेशन आती है या कोई न्यू रोड मैप आता है तो ऑफकोर्स मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। उसके लिए आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।